Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी questions physical education competitive exams TGT, PGT, KVS, NVS, LT में पूछे गए हैं, उन सभी क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूं। दोस्तों, यह सीरीज नंबर अठहत्तर है। एंड दोस्तों, tennis एंड table tennis से जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर में, वो सभी क्वेश्चन इस वीडियो में बताया जा रहा है। एंड दोस्तों, इन सभी एग्जाम्स का प्रिपरेशन यदि आप सिलेबस के अकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है, उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन बना सकते हैं। और दोस्तों, डेली बेसिस पे प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन सीरीज दिया जा रहा है, उसका प्रैक्टिस करना ना भूलिएगा। तो चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। दोस्तों, फर्स्ट क्वेश्चन है कि लॉन tennis कोर्ट एकल की कुल लंबाई तथा चौड़ाई होती है, तो कितनी होती है लॉन tennis की कोर्ट की चौड़ाई एकल के लिए? अठहत्तर गुणे सत्ताईस फीट एकल के लिए। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। वहीं भी डबल के लिए पूछेगा तो अठहत्तर गुणे छत्तीस फीट, दोनों को याद रखिएगा। एकल के लिए अठहत्तर गुणे छत्ताईस सत्ताईस फीट एंड डबल के लिए अठहत्तर गुणे छत्तीस फीट, ठीक है। डे, दोस्तों, डेविस कप जो है वो लॉन tennis से संबंधित है। एंड अमेरिका जो है डेविस कप जीतने में सबसे प्रथम स्थान पर है, अब तक बत्तीस बार जीता हुआ है। नेक्स्ट है, महिलाओं में अभी तक सबसे कम उम्र की कौन सी नंबर वन महिला tennis खिलाड़ी है? तो कौन है? Martina Hingis, option number B. वह स्विट्जरलैंड की tennis खिलाड़ी हैं। ये उन्नीस मार्च उन्नीस सौ संतानवे में मात्र सत्रह वर्ष की आयु में विश्व की नंबर वन खिलाड़ी बन, बनी थी, ठीक है। नेक्स्ट है, ब्रिटानिया अमृतराज tennis अकादमी किस राज्य में स्थित है? तो कहां पे स्थित है? तमिलनाडु में, चेन्नई तमिलनाडु में। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। नेक्स्ट है, डेविस कप किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों, डेविस कप tennis से रिलेटेड है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। जैसे कि tennis cup, US Open, Australian Open, French Open, All England Championship, Federation Cup आदि रिलेटेड हैं tennis से। नेक्स्ट है दोस्तों, सबसे अधिक बार tennis में डेविस कप जीतने वाला देश है, तो कौन देश है? America. Option number D correct है। अभी तक सर्वाधिक बत्तीस बार tennis में डेविस कप जीतने में के साथ अमेरिका प्रथम स्थान पर है। ऑस्ट्रेलिया अट्ठाईस बार जीता है दूसरे स्थान पर। इसके बाद ग्रेट ब्रिटेन व फ्रांस दोनों दस दस बार जीते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी tennis प्रतियोगिता ग्रैंड स्लैम के अंतर्गत नहीं है? तो दोस्तों ग्रैंड स्लैम के अंतर्गत कौन कौन से, जैसे कि tennis में एक ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिता होता है जो प्रत्येक वर्ष चार बड़े टूर्नामेंट कराए जाते हैं, उसी को ग्रैंड स्लैम कहा जाता है। इन एक वर्ष में चार टूर्नामेंट को जीतने वाले को ग्रैंड स्लैम बोला जाता है। और चार ग्रैंड स्लैम कौन कौन कराए जाते हैं दोस्तों? Australian Open, French Open, Wimbledon Open, US Open. ये चार ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट कराए जाते हैं प्रत्येक वर्ष, जिसमें से ऑस्ट्रेलियन ओपन 1905 से शुरू हुआ है और यह प्रत्येक माह के जनवरी के मध्य में से प्रारंभ में प्रारंभ होता है और यह हार्ड कोर्ट पर खोला जाता है, खेला जाता है। एंड फ्रेंच ओपन दोस्तों मई जून में खेला जाता है प्रत्येक वर्ष और क्ले कोर्ट पर यानी लाल मिट्टी बजरी के कोर्ट पर खोला जाता है। एंड नेक्स्ट है विंबलडन ओपन जो 1877 से प्रारंभ हुआ है, यह जून जुलाई माह में प्रारंभ होता है और ग्रास कोर्ट पर खेला जाता है। नेक्स्ट है यूएस ओपन जो 1881 में प्रारंभ हुआ है, जो अगस्त सितंबर माह में हर वर्ष खेला जाता है और यह हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है। जैसे कि दोस्तों माह के शुरू में, प्रत्येक वर्ष के माह के शुरू में ऑस्ट्रेलियन ओपन खेला जाता है, सबसे लास्ट में यूएस ओपन खेला जाता है, इसको ध्यान में रखिएगा। एंड दोस्तों Australian Open and US Open दोनों हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है, विंबलडन ओपन ग्रास कोर्ट पर खेला जाता है, फ्रेंच ओपन क्ले कोर्ट पर खेला जाता है। एंड सबसे पुराना ग्रैंड स्लैम कौन है? विंबलडन ओपन, जो 1877 से प्रारंभ हुआ। यानी कि इसमें क्वेश्चन क्या पूछा है, कौन ग्रैंड, ग्रैंड स्लैम के अंतर्गत नहीं आता है? तो स्वीडिश ओपन नहीं आता है, यूएस ओपन, विंबलडन और फ्रेंच आता है। नेक्स्ट है विंबलडन चैंपियनशिप किस खेल से रिलेटेड है? तो किससे रिलेटेड है? tennis से। नेक्स्ट है लिएंडर पेस किस खेल से संबंधित है? तो लिएंडर पेस किससे संबंधित है दोस्तों? tennis से रिलेटेड है। ये ओलंपिक में उन्नीस सौ छियानवे अटलांटा में अमेरिका में कांस्य पदक जीते थे। पहले भारतीय और विश्व के एकमात्र खिलाड़ी हैं जो सात बार ओलंपिक में भाग लिए हैं। एंड दोस्तों 1990 में इनको अर्जुन पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है लिएंडर पेस को। एंड अन्य प्रमुख tennis खिलाड़ी हैं भारतीय, जैसे कि रामानाथन कृष्णन, जिनको सर्वप्रथम वर्ष 1961 में अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया। एंड और में हैं रमेश कृष्णन, आनंद अमृतराज, सानिया मिर्जा, विजय अमृतराज, महेश भूपति, रोहन बोपन्ना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको सही मिलान करना है, तो इसमें सही मिलान कीजिए। जैसे कि ईरानी ट्रॉफी किससे रिलेटेड है दोस्तों? तो क्रिकेट से रिलेटेड है, तो ए का थ्री हो जाएगा। ग्रैंड स्लैम किससे रिलेटेड है? tennis से, बी का फोर हो जाएगा। बीसी राय ट्रॉफी किससे रिलेटेड है? फुटबॉल से, तो सी का टू हो जाएगा। दोस्तों यहाँ ध्यान देने योग्य बात यह है कि बीसी राय ट्रॉफी बोलेगा तो फुटबॉल, बीसी गुप्ता बोलेगा तो बास्केटबॉल हो जाएगा। एंड नेक्स्ट है योनेक्स कप। योनेक्स कप किससे रिलेटेड है? बैडमिंटन से, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, फिर से मिलान करना है, तो यहाँ पे मिलान करते हैं। जैसे कि फर्स्ट है डेविस कप, तो डेविस कप किससे रिलेटेड है? tennis से, ए का वन ही हो जाएगा। एंड बी है बीसी गुप्ता ट्रॉफी, तो बीसी गुप्ता किससे है? बास्केटबॉल से, ठीक है। अब बीसी राय दिया रहता तो फुटबॉल से हो जाता, ठीक है, यहाँ पे ध्यान रखिएगा। सी है C K Naidu trophy, C K Naidu किससे रिलेटेड है? क्रिकेट से। एंड डी है उबेर कप, उबेर कप किससे संबंधित है? बैडमिंटन से। उबेर कप बैडमिंटन महिला से संबंधित है, ये ध्यान में रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय ने प्रथम ग्रैंड स्लैम की उपाधि जीती? तो किसने जीता है? महेश भूपति ने प्रथम ग्रैंड स्लैम की उपाधि जीता है। वर्ष उन्नीस सौ संतानवे में फ्रेंच ओपन का मिश्रित युगल खिताब इन्होंने जीता और ये ग्रैंड स्लैम जीतने वाले प्रथम भारतीय बने। इन्होंने जापान के रिका हिराकी के साथ जोड़ी बनाकर लीसा रेमंड और पैट्रिक गलब्रेथ की अमेरिकी जोड़ी को पराजित किया था। नेक्स्ट है उन्नीस सौ तिरानवे के ऑस्ट्रेलियन ओपन tennis चैंपियनशिप का मेंस सिंगल खिताब जीतने वाले खिलाड़ी का नाम है, तो क्या नाम है उनका? Jim Courier. Jim Courier. दोस्तों 2019 तथा 2020 के ऑस्ट्रेलियन ओपन प्रतियोगिता के पुरुष एकल के विजेता नोवाक जोकोविक सर्बिया के हैं, इसको ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, कौन यूएस ओपन tennis चैंपियनशिप के बारे में सही है? तो दोस्तों इसमें ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, वन, टू और सिक्स। वन में क्या है, इसकी स्थापना अठारह सौ इक्यासी में हुई थी। टू में अठारह सौ इक्यासी से चौहत्तर, उन्नीस सौ चौहत्तर तक ग्रास कोर्ट पर खेला गया। एंड छह में है उन्नीस सौ अठहत्तर से आज तक हार्ड कोर्ट पर खेला गया, ठीक है, एक, दो और छह, ठीक है।
नेक्स्ट है दोस्तों, कौन सी tennis प्रतियोगिता दूसरी सबसे पुरानी ग्रैंड स्लैम tennis प्रतियोगिता है? तो सबसे पहले जानिए कि पहली कौन है? पहली आपका विंबलडन ओपन है, ठीक है, जो अठारह सौ सतहत्तर में प्रारंभ हुआ था, और उसके बाद सबसे, उसके बाद पुरानी है अठारह सौ इक्यासी में प्रारंभ हुआ था यूएस ओपन, ठीक है। तो दूसरी सबसे पुरानी प्रतियोगिता कौन है ग्रैंड स्लैम? यूएस ओपन यानी American open. Option number C correct होगा। नेक्स्ट है, अंतरराष्ट्रीय table tennis संघ की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो कब हुई थी अंतरराष्ट्रीय table tennis संघ की स्थापना? 1926 में। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। इसका मुख्यालय लोसाने स्विट्जरलैंड है। एंड दोस्तों यहीं पे पूछेगा कि भारतीय table tennis संघ की स्थापना कब हुई, तो 1937 में हुआ, मुख्यालय नई दिल्ली, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों, पिंग पोंग संबंधित है, तो पिंग पोंग किससे संबंधित है? Table tennis से। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट है दोस्तों, table tennis किस देश का राष्ट्रीय खेल है? तो चीन का ये राष्ट्रीय खेल है। नेक्स्ट है, table tennis के टेबल की लंबाई और चौड़ाई कितनी होती है? तो table tennis की लंबाई चौड़ाई कितनी होती है? लंबाई दो दशमलव सात चार मीटर एंड चौड़ाई एक दशमलव पाँच दो पाँच मीटर। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, table tennis के गेंद का वजन कितना होता है? तो कितना होता है table tennis गेंद के वजन? दो दशमलव सात ग्राम होता है। कितना होता है? दो दशमलव सात ग्राम, ठीक है। और इस गेंद का व्यास कितना होता है? चालीस एम एम होता है। नेक्स्ट है, tennis में वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे के लिए प्रसिद्धि के प्रमाण पत्र किसे दिया गया? तो लिएंडर पेस और when Arthur दोनों को दिया गया, तो ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, लेट शब्द प्रयोग होता है, तो लेट शब्द किसमें प्रयोग होता है? Table tennis में। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, ठीक है। एंड इसके अलावा इसमें वेस्टर्न ग्रिप, ड्यूस, ड्यूस दोनों में tennis table tennis दोनों में प्रयोग होता है। Rally, server, service, free hand, hold grip, चाप, स्पिन आदि का प्रयोग होता है। नेक्स्ट है, महाराजा पित्तपुरम कप किस खेल से रिलेटेड है? तो महाराजा पित्तपुरम कप table tennis से रिलेटेड है। नेक्स्ट है, किससे रिलेटेड है? Table tennis से। दोस्तों ध्यान देने वाली बात यह है कि महाराजा पित्तपुरम कप table tennis से संबंधित है। एंड दोस्तों स्वेथलिंग कप भी table tennis पुरुषों से संबंधित है। And Caribbean cup table tennis के महिलाओं से संबंधित है। आप इसको ध्यान में रखिएगा, स्वेथलिंग कप पुरुषों से संबंधित है table tennis के, एंड कार्बेलियन कप महिलाओं से। यहाँ आपको याद रखना है कि पुरुष स्वेथलिंग कप और महिला कार्बेलियन कप। एंड दोस्तों सर्वप्रथम अर्जुन पुरस्कार table tennis में 1961 में जेसी बोहरा को प्रदान किया गया था और 2019 में हरमित देसाई को और 2020 में मधुरिका पाटकर को दिया गया था। नेक्स्ट है स्वेथलिंग कप किस खेल से रिलेटेड है? तो किससे रिलेटेड है दोस्तों? विश्व table tennis पुरुष से रिलेटेड है, ये ध्यान में रखिएगा। एंड इसके अलावा Elektra Sword cup, Bernabela cup, Jayalakshmi cup, Padmavati cup, Haiducii cup, Kamala Ramanuj cup, Indira cup आदि हैं। नेक्स्ट है दोस्तों ए सी ई का संबंध है, तो ए सी ई का संबंध किससे है? लॉन tennis से, ठीक है। अन्य शब्द हैं लॉन tennis से advantage, backhand drive, chip shot, smash, foot fault, double fault, singles strike आदि। नेक्स्ट दोस्तों डेविस कप किस खेल से जुड़ा हुआ है? तो डेविस किससे जुड़ा हुआ है? लॉन tennis से, ठीक है। एंड दोस्तों अमेरिका जो है सबसे ज्यादा डेविस कप जीतने वाला है। एंड 2018 के डेविस कप का खिताब जीता है क्रोएशिया, ठीक है, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है जयलक्ष्मी ट्रॉफी दी जाती है, किसमें दी जाती है जयलक्ष्मी? महिला table tennis में। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट है डबल फॉल्ट प्रयोग किया जाता है, किसमें किया जाता है? डबल फॉल्ट tennis में, ठीक है। tennis में डबल फॉल्ट का प्रयोग किया जाता है, यानी tennis में खिलाड़ी द्वारा पहली सर्विस गलत किया तो उसको दूसरा अवसर दिया जाता है, अगर दूसरी बार भी गलत कर दिया तो डबल फॉल्ट दिया जाता है, यानी कि अंक प्रतिस्पर्धी खिलाड़ी को दे दिया जाता है। नेक्स्ट है दोहरी गलती शब्द किस खेल से संबंधित है? चाहे डबल फॉल्ट कहिए चाहे दोहरी गलती कहिए, तो लॉन tennis से। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। table tennis से जितने भी table tennis या tennis से जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए थे सभी क्वेश्चन इसमें बताए गए हैं। I hope कि दोस्तों सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए दोस्तों। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।